Planetary laws of motion और Kepler's planetary law, Kepler's law. किसी भी प्लैनेट के चारों ओर घूमने वाले सैटेलाइट के मोशन के बारे में या सन के चारों ओर घूमने वाले प्लैनेट के मोशन के बारे में केपलर ने थ्री लॉज दिए, जिन्हें हम बोलते हैं PLANETARY LAWS OF MOTION या KEPLER'S LAW। इससे पहले माना जाता था कि सारे प्लैनेट सन के अराउंड एक सर्कुलर पाथ में रिवॉल्यूशन करते हैं, जहाँ सन सेंटर में होता है और सभी के सभी चारों ओर एक सर्कुलर पाथ में घूमते हैं। बट केपलर ने इसको मॉडिफाई किया और उनके अकॉर्डिंग उन्होंने कुछ स्टेटमेंट दिए। तो उन्होंने तीन लॉ दिए। First law is known as law of orbit, second law known as law of area, and third law is called law of time period. So what is first law? Law of orbit. According to this law, all planets revolve around sun in elliptical path where sun lies on one of the ellipse foci. मतलब कि सारे प्लैनेट सर्कुलर पाथ में रिवॉल्व ना करके एलिप्टिकल पाथ में रिवॉल्यूशन करते हैं, उसमें भी सन सेंटर में ना होकर एलिप्स के दो फोकस में से किसी एक फोकस पर होता है। हम देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ सन है और ये प्लैनेट है जो कि रिवॉल्व कर रहा है किसी एलिप्टिकल पाथ में, और ये कहाँ है, किसी एक फोकस पर। तो जब भी ये प्लैनेट सन के पास में होगा, इस साइड होगा, इस रीजन में, तो ये सन से बहुत पास होने के कारण ये बहुत ज़्यादा गर्म रहेगा। तो ये कौन सा सीजन चलेगा, समर। और जब भी ये प्लैनेट घूमते हुए इस साइड आएगा, मतलब इसकी सन से दूरी बहुत ज़्यादा हो जाएगी, तो ये कौन सा सीजन आएगा, विंटर। लेकिन अगर यही सन अगर सेंटर में होता तो इसकी दूरी हमेशा लगभग लगभग इक्वल होती, जिससे ना हमारे पास सीजन आते ही नहीं, ना समर होता ना विंटर होता। तो केपलर ने क्या एक्सप्लेन किया, पहला, all the planets revolve around the sun in elliptical path in such that the sun lies one of the foci. Same to same अगर हम सैटेलाइट और प्लैनेट की बात करें तो प्लैनेट के अराउंड सैटेलाइट भी इसी तरीके से रिवॉल्व करते हैं। Second law, law of area. All planet sweeps equal area in equal interval of time period. Equal area मतलब कि अगर हम बात करें कि हमारे पास कोई प्लैनेट टी वन समय से टी टू समय में कहाँ पहुँचता है, यहाँ से यहाँ।
और उतने ही टी वन समय से टी टू समय, टी वन और टी टू की वैल्यू फिक्स है, मैं कहाँ से कहाँ जाता है, इधर से इधर। तो इस फिक्स टाइम इंटरवल में, that is T two minus T one time interval में, जो line joining from the sun होंगी बाय द प्लैनेट, ये कितना इक्वल, जो एरिया ड्रॉ करेंगे वो कितना होगा, इक्वल एरिया। फॉर एग्जांपल यहाँ, यहाँ से P S Q, area of P S Q equal to area of R S M, area of P Q S equal to area of R S M for same time interval में। मतलब कि यहाँ प्लैनेट सन के पास है तो एरिया बढ़ाना है तो डिस्टेंस क्या हो गई, ज़्यादा हो गई, लेंथ कम है। या लेंथ ज़्यादा है तो डिस्टेंस क्या हो गई आपकी, कम हो गई, विड्थ कम हो गई। मतलब कि यहाँ प्लैनेट जल्दी जल्दी भाग रहा है, यहाँ प्लैनेट धीरे धीरे भाग रहा है, यहाँ तेज भागता है, यहाँ धीरे धीरे भागता है। बट कांस्टेंट क्या है, area of P Q S equal to area of R S M. मतलब कि इक्वल टाइम पीरियड में इक्वल एरिया कवर करते हैं। The third law of Kepler's, the third law of Kepler says square of time period is directly proportional to cube of mean distance between planet and sun. मतलब कि जो भी प्लैनेट का टाइम पीरियड होता है, टाइम पीरियड हम जानते हैं एक रिवॉल्यूशन में लगने वाला समय, उसका स्क्वायर प्लैनेट और सन के बीच का मीन डिस्टेंस का क्यूब के प्रोपोर्शनल होता है। ये लॉ हर एक प्लैनेट, हर एक सैटेलाइट के लिए फॉलो होता है। मतलब हर एक सैटेलाइट का कि एक रिवॉल्यूशन में कितना टाइम पीरियड लगेगा, ये किस पे डिपेंड करता है, इसका स्क्वायर उस प्लैनेट और उस सैटेलाइट के बीच के मीन डिस्टेंस के क्यूब के प्रोपोर्शनल होता है। तो पहला लॉ क्या है, लॉ ऑफ ऑर्बिट, मतलब सारे प्लैनेट सन के अराउंड एलिप्टिकल पाथ में मूव करेंगे, जहां सन एक एलिप्स में होगा। Second law, law of area, all planet sweep equal area in equal interval of time. And third law, square of time period is proportional to mean distance of between planet and satellite और प्लैनेट और सन।